उसे में एक पाकिस्तानी आसिफ रजा मर्चेंट को अरेस्ट कर लिया गया है. एक पाकिस्तानी नैशनल को अरेस्ट किया गया कि वह यहां पे डानल्ल ट्रम्प को खुद एससेनेट करने के लिए वह यहां पर आया था. मुझे तो वो अजीब सी बात है आसिफ मर्चेंट उनको कहा जाता है लेकिन हमें वो अमेरिका में 20 साल पीछे धका मार के फुछ जेल में चलेगे बलकर मुझे क्वेसे किया गया यह अर यह अरान है उनके इतना उनके प्राक्सिस चल रही है पाकस्तानी ही क्यों उनको मिला रहा है जब जो इरान की तरफ dopo फगौर से था कि एंब ही की टी ऐ। कि हर पाकिस्तानी का दिल जख्मों से चूर है। तो इस वज़ा से इसको ज्यादा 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 है। तो दोस्तो शायद आपको पता हो कि दुनिया के अंदर पाकिस्तानी आर्मी के बारे में एक बात बहुत ही मशुर है कि पाकिस्तानी आर्मी भाड़े का टटू है। यानि एक ऐसा आर्मी जो किराय पर दुसरे के लिए काम करता हो। और उसकी खास बज़ा यह है कि जिस तरह से 1947 के बाद पाकिस्तानी आर्मी ने पैसे के लिए या डॉलर के लिए अपने आपको बेचा। कभी अमेरिका के हाथ हो तो कभी रसिया के हाथ हो तो कभी चैना के हाथ हो। यानि जिसने भी पैसे दिये पाकिस्तानी आर्मी ने उसको अपना मायबाब बनाया लेकिन पिछले कुछ समय से ऐसी कई खबरे निकल के आ रही हैं जिससे लगता है कि पाकिस्तानी आर्मी ही नहीं बलकि पाकिस्तानी के लोग भी भाड़े के टट्टूज से काम करते हैं ले राह पे चलते हैं या उपर बाले बनाए की बात मानते हैं लेकिन अगर हकीकत देखें तो पाकिस्तानी और पाकिस्तानी मीडिया दोनों ही दिन रात प्रोपेगेंडा करने जूट बोलने रिक्टिम कार्ड पले करने में लगे हुए हैं तो दोस्तो आई देखते हैं पाकिस् मुझे तो वो अजीब सी बात है आसिफ मर्चंट उनको कहा जाता है लेकिन हमें वो अमेरिका में 20 साल पीछे धका मारके बहुत बुरा हुआ यहां पर आसिफ मर्चंट साब को पकड़ा गया है और ऐसे इल ट्रेंड है बलकि मुझे से क्वेस्टन किया गया यार यह इरान है है उनकी इतना उनके प्राक्सिस चल गहीं है पाकस्तानी ही क्यों एक उनको मिला है मेरिका सस्ता मिल गया होगा लेकिन बहुत अफसोफ होए बहुत है पाकस्तान को पहले भी इन दुनिया अच्छी नजरों से नहीं देख भी और यह आकरी धका जो है हमारे आसर भायजन आ तो यह वहत नश्याज फरेशज बात करत कर रहां मेरे तो पाक्सानी भाइजा 1890 होगे पकड़ वह लुग जाके भेज़ दूगा तो फिर वहां पे शेल्ट उनके साथ कोड़ वर्ड भी रख गया है कि अगर तुम्हें स्वेट शेट का बात करूं तो इसका मतलब मुल्डर करना है अगर सिर्फ टी-शेट की बात करूं तो टांगे तो उड़नी है और अगर फलाँ चीज कहूं तो उसके बाद जलसा करना है 20-25 लोगों को लेके हंगामा करना है लेकिन देखें किस तरह पाकस्तान का नाम बद्राम किया है मुस्मानों का नाम बद्राम उसने किया है बहुत अफ्सौस हो है हमारा यहां पे जहना जो है उसने दुश्वार कर दिया है पहले ही कि इन्होंने जो इमिकरेंट्स हैं उनको रिजिस्ट करना शुरू कर दिया। पर्किलिलियि eerste मसल्म इमिकरेंट्स को बाकि मसल्म प्रॉब्लम नजर नहीं आरा इंडियन तर इन्डियों वहि BY हैं पहली बात ही एक तो यह है क् ich दो रही कि लोगं जिसे मुसल्मान या बंगला देश या पाकिस्तान या अराबिक कंट्रीज के जो कुछ जो है लोग हैं जब वो सेटल डाउन हो जाते हैं उनके माशी आलाद थीक हो जाते हैं सोसाइटी उनको एकसप्ट कर लेती है यानि जिन्दगी जब उनकी ट्रैक पर शुरू हो जाती ह जो वहां से लेके आय होते हैं और उनिने उनको वक्ती तोर पे बंगलेशन उसको बर्दाश्ट दी कर सकती हैं सबसे पहली बात तो वह ये करते हैं कि गंध डालना शुरू हो जाते हैं आप जो है वो छिकन विंग खाके तो उसकी आड़ी नीचे सड़क में फैंके गे तो नीचे जिस सफेद फार्म आदमी के सामने जाके वो अड़ी गिरेगी जाहर है उसको तो उसा आना चाहिए न उसके बाद ये तो एक मैंने आपको मसाल दी जहां से शुरू होता है लेकिन ये एक स्टेप बाइ स्टेप प्रासेस है जिसमें हलाल गोश्ट की दुकाने कि अगला स्टेप इसका वो आता है रिलिजिस बैकराउंड है उसको डिस्प्ले करने का एक तो होता है न कि आप रिलिजिस हैं एक ये है कि आप मजब को बातोरे आथियार जो है वो मकामी पापुलेशन को जैनी तशादद के लिए इस्तमाल करते हैं मसलिन आप चलते चलत के वो सड़क में कड़े होके तो नमास बनने शुरू हो जाते हैं और ये अमल जो है ये एक इंडिविजिजिज से लेके ग्रूप आफ पीपल तेक आपने भी देखा होगा कि किस तरह रिलिजिजिन को डिस्प्लेश कर जाता है ऐस टूल आफ जराने के टूल के तोर पे इ इसनमाल करते हैं तो लोग ना सिर्फ खौफ ज़दा होते हैं बलके उनके अंदर एक नेचरल जो है एक रियक्शन पैदा होता है कि इन लोगों का अगर ये इतने हैं तो ये आल है तो ये अगर इनकी तादा दुगनी तुगनी हो जाए तो फिर उसका क्या होगा इसके बा रैडिकल चेंज आ जाती है और वही लोग जो है वो वापस जाके आपकी अपनी सड़कों पे जो है वो जीन या सूट जून की गरमी में तरी पीसो टाई डालके तो गूमते हुए नजर आएंगे तो ये जो तज़ाद है ये शो कर रहे हैं कि हम बहुत बड़े की जो है वो उसमें हैं तो इसकी बज़ा से ये एक बाकाइदा तज़ाद है जो के दुरूस्त नहीं है